आज हम banayenge poha का बहुत ही चटपटा कुरकुरा टेस्टी नाश्ता और इसमें हम कोई भी ऐसा सामान यूज़ नहीं करेंगे जो कि आपके घर में मौजूद ना हो। बहुत ही simple si recipe है और काफ़ी डिलीशियस भी। तो अगर आप अपने बच्चे के टिफिन में या फिर शाम की चाय के साथ कुछ कुरकुरा और मज़ेदार खाना चाहते हैं तो ये recipe बिल्कुल आपके लिए है। तो इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें और recipe पसंद आए तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दें और अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।
नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस recipe को बनाना शुरू करते हैं।
तो पोहा का चटपटा नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे एक कप पोहा। आप इसे जितना बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से पोहा लें। और पोहा किसी भी किराना स्टोर पर बड़ी आसानी से मिल जाता है। और इसमें हम दो से तीन बार पानी डालकर इसे अच्छी तरीके से धो लेंगे ताकि इस पोहे में जो भी गंदगी है वो निकल जाए। तो तीन बार पानी डालकर हमने इस पोहे को अच्छी तरीके से धोकर इसके पानी को छान लिया है। तो recipe बनाने के लिए पोहा हमारा अच्छी तरीके से फूल जाए तो इसके लिए हम इसके ऊपर छिड़केंगे हल्का सा पानी और इसे ढककर हम पाँच मिनट के लिए साइड में रख देंगे। तो पोहे को ढककर रखे हुए मुझे पूरा पाँच मिनट हो चुका है और पोहा भी हमारा अच्छी तरीके से फूल गया है। और अब हम इस पोहे को डालेंगे मिक्सिंग जार में और इसे अच्छी तरीके से पीस लेंगे। अगर आपको पोहा इस तरीके से पीसने में थोड़ी सी परेशानी हो तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि जो हमारा पोहा है पूरा डो में कन्वर्ट हो गया है। तो अब हम इसमें मिलाएँगे बाकी का सामान। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच red chilli flakes. Red chilli flakes घर पर कैसे बनाया जाता है इसकी recipe मैं आपको अपने चैनल पर पहले से ही शेयर कर चुकी हूँ, तो आप वहाँ पर जाकर इस recipe को देख सकते हैं। एक चम्मच हम इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे जीरा। Recipe बनाते समय इसकी बाइंडिंग अच्छे से हो तो इसके लिए हम इसमें डालेंगे आधा कप बेसन। आप यहाँ पे बेसन की जगह पे एक कप गेहूं का आटा भी इसमें डाल सकते हैं। इसे और भी ज़्यादा healthy बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे एक कप मेथी। आप यहाँ पे मेथी की जगह पे पालक या हरे प्याज के पत्ते भी डाल सकते हैं। और जितना हमने इसमें मेथी डाला था उतनी हम इसमें डालेंगे हरी धनिया। अब इसमें जाएगा आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप यहाँ पे अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। एक चम्मच भरकर हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। एक चम्मच से थोड़ा सा कम हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे आमचूर पाउडर। अगर आपके पास यहाँ पे आमचूर पाउडर नहीं है तो आप इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप इसमें एक नींबू का रस गार सकते हैं, इससे भी ये काफ़ी चटपटा बनता है। नमक हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार। अब हमने यहाँ पे ली है भुनी हुई मूंगफली और हमने इसे अच्छी तरीके से पीस कर इसका पाउडर बना लिया है। तो दो से तीन चम्मच हम इसमें डालेंगे सेंगदाने का पाउडर। सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से अपने हाथों से मिक्स कर लेंगे।
और अगर आपको लग रहा है कि जो पोहे का डो है थोड़ा सा टाइट है तो आप इसके ऊपर हल्का सा पानी छिड़क के आप इसके मिक्स को बना सकते हैं। ज़्यादा पानी ना डालें, सिर्फ हल्का सा पानी छिड़कें। और इसका हमें बिल्कुल सख्त डो लगाकर तैयार करना है, जैसा कि हम पूरी बनाने के लिए डो लगाते हैं बिल्कुल उसी तरीके का। तो यहाँ पे हमने पोहे के मिक्स को बना लिया है। तो अब हम बनाना शुरू करेंगे इसका नाश्ता। तो इसके लिए हम हाथों पर लगाएंगे अच्छी तरीके से तेल और थोड़ा-थोड़ा सा मिक्स लेकर इसे हम अच्छी तरीके से गोल करेंगे। आप यहाँ पे इसकी साइज और शेप अपने मनपसंद का कोई भी बना सकते हैं, जैसा भी आपको पसंद हो, लेकिन मैं यहाँ पे इसका बिल्कुल गोल गोल बॉल बनाकर तैयार करूँगी और बाकी को भी हम इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो सारे बॉल्स को हमने बना लिया है। तो अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने की ओर। तो इसे फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई में पहले से ही तेल गर्म होने के लिए रख दिया है और तेल भी हमारा अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। और एक एक करके हम सारे बॉल्स को इस तेल के अंदर डाल देंगे और इसे हल्का सा सिकने दें, उसके बाद ही हम इसे पलटेंगे। और अगर आपके बच्चे हरी सब्जियां खाना पसंद नहीं करते तो आप इस तरीके से बच्चों को हरी सब्जियां खिला सकते हैं और उनको पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसमें हरी सब्जियों का यूज़ किया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार होता है और काफ़ी हेल्दी भी होता है। यहाँ पे आप एक बात का ध्यान रखें कि इसे तलते समय आप गैस का फ्लेम हाई रखें और इसे पलट पलट कर इसे अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लें। तो ये देखिए हमने इसे अच्छी तरीके से फ्राई करके तैयार कर लिया है और बाकी को भी हम इसी तरीके से फ्राई करके तैयार कर लेंगे। इतना ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी बनता है कि ये बहुत ज़्यादा ऑयल को भी एब्जॉर्ब नहीं करता। और आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि इसके ऊपर आपको तेल बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहा होगा। तो ये देखिए मैं आपको यहाँ पे तोड़ कर भी इसे दिखा देती हूँ। बाहर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। और बच्चों की ये इतनी फेवरेट रेसिपी है कि बच्चे देखते ही इसके दीवाने हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप नई नई रेसिपी को ट्राई करें और अपनी फैमिली के साथ इसे एंजॉय करें।
अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।